नेक्स्ट नेक्स्ट हम पढ़ेंगे इनडेफिनेट टेंस। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम इनडेफिनेट टेंस को ही कवर करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम पास्ट, इसी तरह से आ, आ, इसी तरह से हम जैसे इसमें हमने सिंपल को जो किया है उसके बाद में हम कॉन्टिन्यूअस और इसी क्रम में हम अपने वॉइसेस को सॉल्व करते जाएंगे, ठीक है। तो पहला है इंडेफिनेट। पहले हम सभी इंडेफिनेट को सिंपल भी बोलते हैं। तो simple present, simple past, simple future, इनको हम किस तरह से चेंज करते हैं हम इसको देखेंगे। और मॉडल, मॉडल भी हम इसमें थोड़ा सा समझ लेंगे, क्योंकि ये सब चीज़ें जो हम सिंपल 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 यानी कि पहला जो पड़ाव है हम उनका तीनों टेंसेस का वो फर्स्ट पार्ट इंडेफिनेट को उठाएंगे और उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ओके, सो इसका स्ट्रक्चर आप देखिए, सिंपल प्रेजेंट का स्ट्रक्चर क्या है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, जैसा कि मैंने आपको बताया था। और अगर वही चीज़ आपकी सिंपल पास्ट में है तो वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ होगी। वर्ब की थ्री फॉर्म, वर्ब बोलते हैं एक्शन वर्ड को, और वर्ब के थ्री टाइप्स होते हैं, फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की सेकंड फॉर्म और वर्ब की थर्ड फॉर्म। इस तरह से हम इसको यूज़ करते हैं। वर्ब वर्ब होता है एक्शन वर्ब, जिसके ऊपर की टेंस अपना आ, काम करता है, जिसके हिसाब से हम टेंस को डिसाइड करते हैं कि वो किस तरह का है। वर्ब के हिसाब से ही हम उसको चूज़ करते हैं। वो हमें स्टेट बताता है, एक्शन की स्टेट क्या है, ठीक है। और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म वर्ब की सेकंड फॉर्म हो जाएगी, और सिंपल फ्यूचर में होगा तो वो हमारे लिए, जैसा कि हम जानते हैं, शैल या will he use होता है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है, ठीक है। इस तरह से वो टेंस Active में रहेगा। अब अगर हम इसे पास्ट में चेंज करेंगे तो वो किस तरह से आएगा कि आप देखिए, जो हमारा ऑब्जेक्ट था यहाँ पर, वो अब हमारा यहाँ पर जो हमारा अब ये इस तरह से चेंज हो जाएगा कि जो ऑब्जेक्ट बाद में था वो पहले आ जाएगा, वो ऑब्जेक्ट था वो हमारा सब्जेक्ट बन जाएगा अब, और जो सब्जेक्ट है वो हमारा ऑब्जेक्ट बन जाएगा पासिव में। ओके, और क्या होगा, यानी कि जो ये ऑब्जेक्ट है वो आगे आ जाएगा और जो जो ये सब्जेक्ट था ये पीछे चला जाएगा। एंड वर्ब की थर्ड फॉर्म मैंने आपको पहले ही बताया था, वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होगी। और मैंने क्या बताया था आपको, कोई भी हेल्पिंग वर्ब बी की फॉर्म यूज़ होगी, इज एम आर, और वर्ब की बी की फॉर्म के साथ में ही हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएंगे पासिव में। ये डेफिनेट है, मैंने आपको बताया था कि हम बी की फॉर्म के साथ में ही वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ कर सकते हैं। वो बी की फॉर्म होगी और तभी वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी और तब वो हमारा पैसिव सेंटेंस बनेगा, अदरवाइज वो एक्शन Active में ही रहेगा। ओके, और हमने प्रेपोजिशन यूज़ करनी है बाय, ठीक है, ये सभी में होगा। आप देखिए यहाँ पे नोटिस कीजिए कि बाय सब में रहेगा, बाय सब में रहेगा और जो सब्जेक्ट हमारा आगे था अब वो सब्जेक्ट पीछे जा चुका है। जो ऑब्जेक्ट हमारा आगे पीछे था वो ऑब्जेक्ट पैसे में हमारा आगे आ चुका है। और बी की फॉर्म हम यूज़ कर रहे हैं, जैसा कि यहाँ पर वर्ब सिंपल प्रेजेंट में अगर बी की वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो यहाँ पर यहाँ पर वो वर्ब की थर्ड फॉर्म बनेगी प्लस बी बी को ये लेगा। और यहाँ पर भी वर्ब की सेकंड फॉर्म है और यहाँ पर वो वॉज वर वर्ब की सेकंड फॉर्म के साथ में वॉज वर लेगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म लेगा। ये वॉज वर भी बी की फॉर्म है, हमने पढ़ा था। और शेल और विल लेगा और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लेगा और शेल और विल के साथ में बी लगता है तो उसके साथ में बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म लेगा। और मॉडल मॉडल के साथ में भी हम बी का यूज़ करते हैं तो मॉडल के साथ में भी हमने बी का यूज़ किया है, वर्ब थर्ड फॉर्म यूज़ की है बाय सब्जेक्ट। अब हम इनको एक एक करके सेंटेंस इसका बनाएंगे। ओके, तो आप देखिए फर्स्ट हमारा स्ट्रक्चर क्या था, हम स्ट्रक्चर को भी रिवाइज करते चलेंगे। आई क्या है यहाँ पर, सब्जेक्ट। लव क्या है, वर्ब। लव क्या है, एक्शन है। आई लव वेजिटेबल, आई मैं, लव प्यार करता हूँ वेजिटेबल्स को। मुझे यहाँ पर वो प्यार नहीं है, यहाँ पे पसंद की बात कर रहा है। मुझे सब्जियाँ बहुत पसंद हैं, आई लव वेजिटेबल। तो अब देखिए यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट था तो ऑब्जेक्ट हमारा आगे आ गया, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे क्या था, आ, ये जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ की है हमने, ये प्रेजेंट में है टेंस, हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पता लग गया। तो यहाँ पर लव है और यहाँ पर हमने आर यूज़ किया, इसीलिए ये आर क्या है, ये बी की फॉर्म है, ठीक है, ये बी की फॉर्म है। और वर्ब की थर्ड फॉर्म हमें पता यूज़ होती है, उसके बाद में प्रेपोजिशन यूज़ होती है और उसके बाद में हमारे पास सब्जेक्ट जो था वो आ गया। ओके, आई को हमने मी में चेंज कर दिया। ये आपको ये भी याद करने पड़ेंगे कि आई को मी में चेंज करते हैं, यू को यू ही रहने देते हैं, ही को हिम बना देते हैं, शी को हर बनाते हैं। ये सब भी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट स्लाइड्स में। पहले हम थोड़ा सा जान लेते हैं कि चीज़ चेंज कैसे होती है। नेक्स्ट है I wrote a letter. I यहाँ पर क्या है, आई यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट है। I subject, wrote verb, verb की सेकंड फॉर्म है तो हमें पता चल गया ये पास्ट है। और लेटर ये हमारा ऑब्जेक्ट है। ये वैसे तो आर्टिकल होता है बट यहाँ ये पूरा एक ऑब्जेक्ट बनाता है। देन ऑब्जेक्ट आगे आ गया a letter, object, okay, object. Was क्या है, वॉज हमारे पास यहाँ पे वर्ब की बी है, ये बी वर्ब जो है बी की फॉर्म है। देन रिटर्न है, रिटर्न भी वर्ब की थर्ड फॉर्म है। देन हमारे पास बाय आएगा जो कि हमारे पास प्रेपोजिशन है। देन हमारे पास आई है तो इसको हमने चेंज कर दिया अकॉर्डिंग टू प्रोनाउन। ये प्रोनाउंस चेंज हो जाते हैं, आई को मी में, ही को हिज में, शी को हर में, दे को दैम में चेंज कर देते हैं, इस तरह से। तो आई चेंज हो गया यहाँ पर मी, और मी ने एक्शन रिसीव किया है यहाँ पर। पहले में वो खुद एक्शन कर रही थी, आई जो थी एक्टिव थी। आई रोट अ लेटर, मैंने ये लेटर लिखा था, ठीक है। और, और लेटर वाज रिटर्न, यहाँ पर एम्फेसिस सेकंड सेंटेंस में, सेंटेंस में लेटर पर है। I was, a letter was written by me, मेरे द्वारा लेटर को लिखा गया, और लेटर पर बहुत एम्फेसिस है, अगर आप बोल के भी देखेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। नेक्स्ट हम मूव करेंगे फ्यूचर टेंस पे। तो फ्यूचर टेंस में कुछ बातें हैं जो कि आपको याद रखनी है कि वर्ब की third form do not take place directly with modal, that's why be is used while using will shall. मतलब कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि हम डायरेक्टली जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म को मॉडल के साथ में या विल शैल के साथ में यूज़ नहीं कर सकते हैं, हमें उसके साथ में बी की किसी फॉर्म को ज़रूर लेना पड़ेगा। इसीलिए हम विल के साथ में, जैसे कि आप देखेंगे आई यहाँ पर क्या है, आई यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट है, विल हमारा यहाँ पे मॉडल है, टीच यहाँ पर हमारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, और या फिर आपको इसको मॉडल भी, इसी मॉडल की तरह भी यूज़ होता है विल विल, और विल जो है हमारा फ्यूचर की तरह भी यूज़ हो रहा है। यहाँ पर हम इसको फ्यूचर मान लेते हैं, चलिए फ्यूचर का विल शैल है, ठीक है, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और ये हमारा ऑब्जेक्ट है। उसके बाद में जब हमें, हमने इसे चेंज किया तो क्या हुआ, ऑब्जेक्ट आगे आगे हमारा यू का यू रहता है और हमने विल शैल जो है वो लगा दिया यहाँ पर, ठीक है। यहाँ है आप फ्यूचर और मॉडल दोनों तरह से यूज़ हो सकता है। और बी की किसी फॉर्म को हमें लेना कंपलसरी था तो हमने बी ले लिया, ठीक है। और हमने टीच था तो हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म लेनी है तो हमने टॉट लिया, टीच टॉट टॉट, और उसके बाद में बाय प्रेपोजिशन को लिया हमने। देन हमने आई को प्रेपोजिशन के, जो है चेंज के हिसाब से सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट जब चेंज होता है प्रेपोजिशन तो किस तरह से वो यूज़ होती हैं ये भी आपको मैं पढ़ाऊँगी। तो आई को हमने मी में चेंज कर दिया, ये हमारा सब्जेक्ट बन गया, ओके। तो इस तरह से ये स्ट्रक्चर बना हमारा, ये था हमारा फ्यूचर। और मॉडल भी इसी तरह से यूज़ होता है। अगर कैन है, अगर मैं लिखूँ आई, सेंटेंस को इस तरह से भी चेंज करूँ कि आई कैन टीच यू, तो कैन हमारा यहाँ पे मॉडल है और मॉडल के साथ में हमेशा हम बी लगाते हैं तो मैंने वो लगा दिया। और टीच को हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म में चेंज कर दिया एंड प्रेपोजिशन लगाया और प्रोनाउन के हिसाब से उसे चेंज कर दिया, ठीक है।
So so this is all about the modal and future. तो यहाँ पे हमने अपने इंडेफिनेट या सिंपल टेंसेस को कवर कर लिया है। उसके बाद में uh, बारी है कुछ टिप्स की। तो one, someone, nobody, no one, somebody, people, public, us, them. This word if came in a sentence then no need to mention it specifically. Word is taken according to subject always. What does it mean? इसका मतलब ये है कि अगर कुछ हम कहते हैं, जैसा कि हमने कहा कि thief, police arrest the thief, तो पुलिस अरेस्ट द थीफ। अब हमें ये पता है कि थीफ को अरेस्ट करने का अगर किसी को अधिकार है तो वो पुलिस को ही है, ठीक है। तो हम उसे बोलेंगे पुलिस अरेस्ट द थीफ। अब जो द थीफ है वो हमारा ऑब्जेक्ट आगे आ जाएगा, तो हम बोलेंगे द थीफ। अब जो the police arrested the thief अगर हम बोलेंगे, अरेस्टेड बोलेंगे, तो हमें पता है कि वो वर्ब की सेकंड फॉर्म है। अब हम वहाँ, वहाँ पे यूज़ करेंगे बी। बी में क्या यूज़ होगा सेकंड फॉर्म में, वॉज या वर। पुलिस द थीफ एक ही है तो हम वॉज यूज़ करेंगे। The thief was arrested, okay, was arrested by the the police. तो अगर मैं इसको बाय द पुलिस ना भी लिखूं, द थीफ वॉज अरेस्टेड, तो भी हमारा काम चल जाएगा, क्योंकि हमें पता है कि थीफ को अगर कोई अरेस्ट कर सकता है तो वो पुलिस। तो अगर यहाँ पे मैं द थी, द पुलिस, अगर मैं यहाँ पे पुलिस ना भी मेंशन करूँ तो भी इट इज़ अंडरस्टूड कि हाँ उसे पुलिस ने ही अरेस्ट किया है। तो इस तरह के कई सेंटेंसेस होते हैं जहाँ पे हमें सब्जेक्ट को मेंशन करने की ज़रूरत नहीं होती, हमें ऑटोमेटिकली पता चल जाता है कि वहाँ पर सब्जेक्ट कौन रहा होगा, रिसीवर कौन है उस एक्शन का, ठीक है। तो इसी तरह के वो सेंटेंसेस हैं जैसे one, someone, nobody, no one, somebody, people, public, us, them. तो इस तरह के ये वर्ड हैं, अगर हम इनको मेंशन ना भी करें तो हमें इट इज़ अंडरस्टूड कि रिसीवर कौन है। और वर्ब को हमेशा हम जो है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही यूज़ करेंगे, कि जैसे कि हमें पता है ही शी इट के साथ में हम क्या, अगर वो ही शी इट जो है हमारे सिंगुलर्स हैं, तो सिंगुलर अगर हमारा सब्जेक्ट है तो उसी तरह से हम वर्ब यूज़ करेंगे। इसको हम सब्जेक्ट वर्ब वर्ब का अग्रीमेंट या कॉनकॉर्ड कहते हैं। ये एक डिफरेंट टॉपिक है, बट इतना आपको समझ आना चाहिए कि हम किसके साथ में क्या यूज़ करते हैं। आई के साथ में जैसे ऑलवेज एम यूज़ होता है, ही शी इट के साथ में अगर हम पास्ट में हैं तो वॉज यूज़ करेंगे, अगर हम प्रेजेंट में हैं तो हम हैज़ यूज़ करेंगे। तो इस तरह से हमें चीज़ों को देखना पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट हम जो है हमारे लिए ज़्यादा बर्डन ना हो जाए तो हम कंटिन्यू इसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you everyone.